Hey guys, welcome to Rural Academy. और आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं यूपीएससी और State PCS exam के लिए डेली करंट अफेयर्स। देखिए, आपके ये करंट अफेयर्स वाला वीडियो जो है आपके यूपीएससी और State PCS exam के जो प्रीलिमिनरी एग्जाम हैं उनको दृष्टिगत रखते हुए स्टार्ट किया जा रहा है, ताकि आपको आने वाले दिनों में जो एग्जाम होने वाले हैं यूपीएससी के या State PCS के, तो उसमें आपको सहायता मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। आज इसी क्रम में हम यहाँ पर 8 जून से स्टार्टिंग कर रहे हैं। तो चलिए देखते हैं आज के वीडियो में। देखिए, आज यहाँ पर पहला प्रश्न है आपका, कोविड नाइन्टीन सक्रिय प्रतिक्रिया और व्यय समर्थन, यानी Covid nineteen active response and expenditure support, यानी जिसे हम केयर्स के नाम से शॉर्ट में कर सकते हैं, ये कार्यक्रम किस संस्था द्वारा चलाया गया है? पहला है आपात स्थितियों में प्रधानमंत्री नागरिक सहायता और राहत कोष यानी PM cares fund. B option है यहाँ पर संयुक्त राष्ट्र शरणार्थी उच्चायुक्त यानी United Nations High Commissioner for Refugees यानी कि यूएनएचसीआर। सी है यहाँ पर एशियन डेवलपमेंट बैंक। डी है यहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण और विकास बैंक यानी आईबीआरडी। देखिए, ये जो कार्यक्रम है आपका कोविड नाइन्टीन सक्रिय प्रतिक्रिया और व्यय समर्थन, जिसे हम शॉर्ट में केयर्स के नाम से जान सकते हैं, ये एशियन डेवलपमेंट बैंक के द्वारा चलाया गया है। और यह कार्यक्रम एडीबी की काउंटर साइक्लिक सपोर्ट फैसिलिटी के तहत संचालित Covid nineteen pandemic response option यानी Covid nineteen pandemic response option द्वारा ये वित्त पोषित है। और इस कार्यक्रम के माध्यम से जो एशियन डेवलपमेंट बैंक है उसके सदस्य देशों में लगभग 800 मिलियन से अधिक लोगों को स्वास्थ्य की सुविधाओं तक पहुंच मिल सकेगी, यानी उनमें 800 मिलियन से ज़्यादा लोगों को स्वास्थ्य सुविधा, देखभाल और सामाजिक सुरक्षा की सुविधाएं और अन्य जो यहाँ पर जो सुविधाएं हैं वो उपलब्ध करवाई जाएंगी। तो ये किसका है? एशियन डेवलपमेंट बैंक का है। अब देखिए, बात कर लेते हैं एडीबी की। तो एडीबी की जो स्थापना हुई थी, अगर हम एडीबी की बात करें तो इसकी स्थापना 19 दिसंबर और 1966 को हुई थी। लेकिन इसने अपना जो का, जो कार्य करना स्टार्ट किया था वो 1 जनवरी से स्टार्ट किया था 1967 से। और इसके बारे में एक विशेष बात यह है कि भाई इस बैंक की स्थापना का उद्देश्य ये था कि इस एशिया जो पैसिफिक रीजन है उसमें आर्थिक और सामाजिक विकास की गति प्रदान करना, और हमेशा इसकी अध्यक्षता जो की जाती है हमेशा वो कर की जाती है जापान के द्वारा, यानी इसकी अध्यक्षता की जाती है जापान के द्वारा। इसका मुख्यालय जो है मनीला फिलीपींस में है, ये आप जानते होंगे मनीला, और ये फिलीपींस में है, शॉर्ट में लिख दे रहा हूँ यहाँ, फिलीपींस में है मुख्यालय। इसके अलावा यहाँ पर इसके जो, जो टोटल मेंबर कंट्री जो है, सदस्य देश जो हैं इसके, वो हैं 68 देश हैं लगभग, यानी अभी आपके वर्तमान में इसके जो हैं 68 देश इसके मेंबर हैं। तो ये कुछ एशियन डेवलपमेंट बैंक के बारे में थी। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर अगला प्रश्न है आपका, यहाँ पे प्रश्न नंबर 2 है, आयुष उद्यमिता विकास कार्यक्रम के संदर्भ में यहाँ बताना है कौन सा कथन सही है। पहला है आयुष मंत्रालय द्वारा आयुष उद्यमिता विकास कार्यक्रम की शुरुआत की गई है। सेकंड, इस कार्यक्रम के तहत आयुर्वेदिक उपचार तथा योग ख्याति प्राप्त विशेषज्ञों के मार्गदर्शन में लोगों को प्रशिक्षित किया जाएगा।
देखिए, यहाँ पर आपका जो आयुष मंत्रालय है, आयुष मंत्रालय और सूक्ष्म लघु मध्यम उद्यम मंत्रालय यानी एमएसएमई जिसे हम बोलते हैं, माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइज, तो इसके द्वारा आयुष क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए आयुष उद्यमिता विकास कार्यक्रम की शुरुआत की गई है। यानी कि यहाँ पर पहला वाला ऑप्शन गलत है, यानी किसके द्वारा शुरू किया गया है, ये दोनों के द्वारा है, यानी आयुष मंत्रालय और एमएसएमई जो मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई है, इन दोनों की संयुक्त पहल है ये, ये हम कह सकते हैं ये संयुक्त पहल है। तो किया गया है, यानी आयुष उद्यमिता विकास कार्यक्रम के माध्यम से इस क्षेत्र में यहाँ पर अनुसंधान, नवाचार, इन सबको बढ़ावा देने के लिए इसको स्टार्ट किया गया है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर सेकंड यहाँ पे ऑप्शन है, यहाँ पर इस कार्यक्रम के तहत आयुर्वेदिक उपचार और योगिक प्राप्ति प्राप्ति विशेषज्ञों के मार्गदर्शन में लोगों को प्रशिक्षित किया जाएगा। देखिए, इस कार्यक्रम के तहत यहाँ पर भारतीय आयुर्वेद, होम्योपैथी, योगा, सिद्धा पद्धतियों को बड़े पैमाने पर यहाँ पे बढ़ावा दिया जाएगा। इसके साथ ही उद्यमियों को विदेशों में क्लिनिक, आउटलेट खोलने की, के लिए प्रोत्साहित भी किया जाएगा, ताकि जो आयुष क्षेत्र में निर्यात को हम यहाँ पे बढ़ावा दे सकें। और वैश्विक स्तर पर अगर हम देखें तो आयुर्वेदिक उपचार और योग की बढ़ती मांग को हम यहाँ पर देख रहे हैं। तो इस कार्यक्रम का उद्देश्य यही है कि भाई हम यहाँ पर क्या करें, ख्याति प्राप्ति विशेषज्ञों के मार्गदर्शन में लोगों को ट्रेंड करें। तो यहाँ पर सेकंड वाला ऑप्शन सही है, तो यहाँ पर ऑप्शन होगा आपका बी, केवल सेकंड। प्रश्न नंबर तीन है आज आपका यहाँ पर, निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। ये देखिए भौगोलिक संकेतक हैं और संबंधित राज्य, यानी भौगोलिक संकेतक कौन से राज्य से बिलोंग करता है। चाखाओ कृषि, ये मणिपुर है। कछई नींबू कृषि तेलंगाना, खोला मिर्च कृषि गोवा। देखिए अगर हम बात करें यहाँ पर तो ये चाखाओ जो है एक राइस की प्रजाति है, यानी कि चावल की प्रजाति है, काला चावल होता है इसे चाखाओ, ठीक है, और ये मणिपुर राज्य से संबंधित है। चाखाओ जो है मणिपुर राज्य से संबंधित है। अगर हम यहाँ पर बात करें कछई नींबू की, तो कछई नींबू भी यहाँ पर जो है ये भी जो है कृषि का प्रोडक्ट है और ये भी मणिपुर से आता है। इसके अलावा यहाँ पर जो खोला मिर्च है, खोला मिर्च जो है यहाँ पर खोला मिर्च को गोवा का जीआई इंडिकेटर दिया गया है, यानी कि यहाँ पर सेकंड ऑप्शन आपका गलत है, सेकंड में इसके सामने तेलंगाना लिखा है, ये गलत है। इसके अलावा यहाँ पर अगर और बात करें तो मणिपुर राज्य में यहाँ पर अगर मणिपुर की बात करें तो मणिपुर में एक शॉल जो है जिसे हम शफी लाम्फी के नाम से जानते हैं, शफी लाम्फी लिख दे रहा हूँ नाम, तो ये एक शॉल है ये, तो शफी लाम्फी को यहाँ जीआई दिया गया है। इसके अलावा एक आ, कह सकते हैं ओढ़नी टाइप होती है, ओढ़नी जिसे हम दुपट्टा टाइप मान बोलते हैं, वांगखी खेई करके, वांगखी फेई करके है एक, तो इसे भी यहाँ पर जीआई टैग दिया गया है और ये भी दोनों जो हैं मणिपुर से बिलोंग करते हैं, वांगखी फेई करके हैं, यानी कि दुपट्टा टाइप होता है, अंग वस्त्र महिलाएं इसे डालती हैं अक्सर, और शफी लाम्फी एक सॉल टाइप है। तो ये दोनों भी जो हैं ये कहाँ के हैं, ये मणिपुर से ही बिलोंग करते हैं। तो यानी कि यहाँ पर आपने नोटिस कर लिया होगा कौन कौन से सही है। यहाँ पर पहला तीसरा ऑप्शन सही है, तो आंसर है यहाँ पर सी, यानी केवल एक और तीन। प्रश्न नंबर चार है आज आपका, G W one nine zero four one two ये निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? पहला ऑप्शन है लड़ाकू विमान से, बी है कोविड नाइन्टीन से निपटने हेतु एक टीके से, सी है ब्लैक होल से संबंधित घटना से, डी है नौवहन पोत से।
देखिए, हाल ही में लेजर इंटरफेरोमीटर ग्रेविटेशनल वेव यानी ऑब्जर्वेटरी है ये लीगो करके, यानी laser interferometer gravitational wave observatory या लीगो जिसे बोलते हैं हम। तो इसमें स्थित गुरुत्वाकर्षण तरंग जो वेधशालाएँ हैं, वेधशालाएँ वो होती हैं जहाँ से ग्रह नक्षत्र वगैरह ये सब देखे जाते हैं। तो वेधशालाओं द्वारा जो है दो असमान द्रव्यमान वाले ब्लैक होल के विलय का पहली बार पता लगाया गया है। यानी कि यहाँ पर इन्होंने ये देखा है कि दो असमान द्रव्यमान वाले ब्लैक होल हैं, वो आपस में विलय किए हैं। तो इस, इसने यानी पता लगाया है यहाँ पर, ठीक है। और यह पहली ऐसी खोज है जिसमें आसमान द्रव्यमान के दो ब्लैक होल शामिल हैं। तो इस घटना को यहाँ पर G W one nine zero four one two नाम दिया गया है और इसका पता जो लगा था वो सन 2019 में लगा था। तो यहाँ पर आंसर है यहाँ पर सी, यानी ब्लैक होल से संबंधित घटना है ये। प्रश्न नंबर पाँच है आज आपका यहाँ पर, आठ प्रमुख क्षेत्रों के उत्पादन में विद्युत तथा कच्चा तेल यानी कच्चा तेल उत्पादन की भागीदारी निम्नलिखित में से कितनी है। यानी यहाँ पर ये बतानी है, अभी इनमें आंकड़े प्रदर्शित हुए हैं तो यहाँ पर इनमें इनकी जो भागीदारी रही है वो कितनी कितनी रही है। देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें आठ प्रमुख क्षेत्रों की, तो यहाँ पे पूछा गया है विद्युत का पूछा गया है और यहाँ पे पूछा गया है क्रूड ऑयल का। देखिए विद्युत की जो भागीदारी रही है यहाँ पर वो नाइनटीन दशमलव उन्नीस दशमलव आठ पाँच और वहीं क्रूड ऑयल की रही है यहाँ पर अगर कच्चा तेल की देखें तो आठ दशमलव नौ आठ परसेंट रही है। तो यहाँ ऑप्शन सी सही है। अब देखिए आठ सेक्टर, आठ कोर सेक्टर होते हैं आपके भारत के, आठ कोर सेक्टर हैं। तो इनमें कौन कौन से हैं? सबसे पहले आता है रिफाइनरी प्रोडक्ट। देखिए आर ई एफ लिख दे रहा हूँ यहाँ पे, समझ जाएंगे, डॉट लगा दे रहा हूँ, रिफाइनरी प्रोडक्ट, ठीक है। तो इनकी वैल्यू यहाँ पर ज़्यादा रही है, इनका सबसे ज़्यादा योगदान है, यानी twenty eight point zero four percent refinery product का है। सेकंड स्थान पर यहाँ पर आपका जो रहा है वो इलेक्ट्रिसिटी रहा है, इलेक्ट्रिसिटी आपने नोट कर लिया है, ठीक है, यानी इलेक्ट्रिसिटी रहा है ninety nineteen point eight five, उन्नीस दशमलव आठ पाँच, ये यहाँ पर क्या रहा है, इलेक्ट्रिसिटी रहा है ये। इसके अलावा यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी के बाद स्टील जो है थर्ड नंबर पर रहा है, स्टील जो है यहाँ पर ये थर्ड नंबर पर रहा है, स्टील का रहा है यहाँ पर सत्रह दशमलव नौ दो परसेंट। स्टील के बाद यहाँ पर चौथे नंबर पर जो रहा है वो कोयला रहा है, कोल। तो कोल का जो रहा है यहाँ पर वो रहा है दस दशमलव तीन तीन percent, ten point three three percent ये रहा है कोल का रहा है। फिफ्थ नंबर पर यहाँ पर जो आपका रहा है, पांचवें नंबर पर सॉरी जो रहा है यहाँ पर, और पांचवें नंबर की बात करें यहाँ पर, पांचवें नंबर पर यहाँ पर आपका, यहाँ पर आपने देख लिया, यहाँ पर आपका रहा है क्रूड ऑयल, यानी जो आपने अभी देखा यहाँ पे आठ दशमलव नौ आठ जो परसेंट इसकी जो थी ग्रोथ, तो आठ दशमलव नौ आठ परसेंट ये रहा है क्रूड ऑयल। इसके अलावा छठवें नंबर पर यहाँ पर आपका जो रहा है वो नेचुरल गैसेस रहा है, नेचुरल गैसेस रहा है, ठीक है। इसकी जो है यहाँ पर नेचुरल गैसेस की ये छः दशमलव आठ आठ परसेंट है, सिक्स दशमलव एट एट परसेंट है। सातवें नंबर पर यहाँ पर जो रहा है वो रहा है सीमेंट रहा है, सीमेंट जो है यहाँ पर ये पाँच दशमलव तीन सात परसेंट है ये। इसके अलावा आठवें नंबर पर यहाँ पर रहा है जो वो रहा है फर्टिलाइजर्स यानी उर्वरक, ठीक है, ये रहा है दो दशमलव छः तीन परसेंट। तो ये आपके आठों नाम आपको याद होने चाहिए, ठीक है, यानी कि ये आपके जो है कोर उद्योग बोले जाते हैं भारत के। तो यहाँ पर ऐसे करके यहाँ पे ऑप्शन आपका जो है सी वाला सही है। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। देखिए आप लोग वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। इसके अलावा अभी से आप प्रिपरेशन में जुट जाएं। मेरा पूरा प्रयास ये है कि मैं यहाँ पर अप्रैल से लेकर अब तक जो भी घटनाएं घटित हुई हैं वो सारा कवर करने की कोशिश करूंगा। देखिए ज़्यादा पीछे तो मैं कवर नहीं करवा सकता हूँ। अगर आप लोग ये कहें कि भाई सर आपने जहाँ छोड़ा था फरवरी में वहीं से स्टार्ट करें तो वहाँ से पॉसिबल नहीं है मेरे लिए। लेकिन अभी फिलहाल मैं आपके दो तीन महीने से घटनाएं घटित हुई हैं कोरोना पैंडेमिक के दौरान, तो उन्हें मैं यहाँ पर कवर करने की पूरी पूरी कोशिश करूँगा। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। I hope आपको लेक्चर पसंद आया होगा। तो thanks for watching. जय हिंद।